क्या आपने कभी सोचा है कि जानवर और पौधे अपनी प्रजातियों की निरंतर्ता कैसे सुनिश्चित करते हैं? इस वीडियो में हम सफल पुनरुत पादन की मनोरम दुनिया में उतरेंगे. विभिन जानवरों ने अपनी प्रजनन सफलता को अनुकूलित करने के लिए अद्वितिय व्यवहार विक्सित किये हैं. मोर पर विचार करें वे साथियों को आकरशित करने के लिए विस्तरित नित्य करते हैं. उनकी प्रदर्शन की गुणवत्ता जीन को पारित करने में उनकी सफलता को प्रभावित करती है भेडिये और शेर अपने क्षेत्रों की जमकर रक्षा करते हैं ये सुनिश्चित करते हुए कि उनके पास पर्याप्त भोजन और संभोग के अवसर हों इससे उनके सफल प्रजनन की संभावना बढ़ जाती है पैंगुइन, इंसानों की तरह अपने बच्चों की सावधानी पूर्वक देखभाल करते हैं जिससे उनके जीवित रहने की संभावना बढ़ जाती है और भविश्य की पीडियों में उनके जीन का प्रसार होता है सफल प्रजनन के लिए पौधों की भी अपनी विशिष्ट रन नीतिया होती है फूलों के जीवन तरंग और मोहक खुश्पू सिर्फ दिखावे के लिए नहीं है वे मधुमक्खियों और पक्षियों जैसे परागणकों को लुभाते हैं जैसे ही ये जीव एक फूल से दूसरे फूल की ओर उड़ते हैं वे पराग स्थानांतरित करते हैं जिससे निशेचन की सुविधा होती है फल अपने स्वादिष्ट बीजों के साथ जानवरों द्वारा खाय जाते हैं ये बीज बाद में जानवरों के अप्षिष्ट में निशकासित हो जाते हैं जिससे पौधे को नए इलाकों में फैलने में मदद मिलती है। इसके अलावा, फन और मौस जैसे, कुछ पौधे प्रजनन के लिए बीजानूओं का उप्योग करते हैं। ये सुक्षम कोशिकाएं विक्सित होकर नए जीव का रूप ले सकती हैं। उनकी हलकी प्रकृती हवा को उन्हें ताजा स्थानों तक ले जाने की अनुमती देती है। लेकिन सफल प्रजनन प्रजातियों के अस्तित्व के लिए महत्वपूर्ण क्यूं हैं। ये जनसंख्या संतुलन बनाए रखने और आनुवनशिक विवित्ता को बढ़ावा देने पर केंद्रित है। प्रजनन व्यक्तियों की मृत्यों की भरपाई करता है, जिससे स्वस्थ जनसंख्या का आकार सुनिश्चित होता है। इसके अतिरिक्त ये आनुवनशिक भिनता को बढ़ावा देता है, जिससे ये संभावना बढ़ जाती है कि प्रजातियों के कुछ सदस्य बदलती परियावरणिये परिस्थितियों में भी पनपेंगे और प्रजनन करेंगे। प्रकृती की विशाल टेपेस्ट्री में प्रतेत प्राणी की अंतिमा कांक्षा अपने जीन को अगली पीडी तक पहुँचाना है। सफल प्रजनन को बढ़ावा देने वाले दिल्चस्प व्यवहार और तंत्र इस मिशन के अभिन अंग हैं।